नॉमिनेशन टास्क के बीच प्रियांका से लडाई में शिफ्ठाकरे को सधार्ट शुकला का नाम लेना पड़ा काफी भारी सोशल मीडिया पर फिलाल शिफ्ठाकरे को किया जा रहा है जमकर ट्रोल दोस्तों आपको बता दे कि प्रियांका और शिफ्ठ के बीच इस बार के नॉमिनेशन टास्क में भयंकर लडाई देखी गई प्रियांका कहते हुई नजर आएं कि सारी मंडली मेरे उपर चड़ जाती है सारा घर मेरे खिलाफ रहता है मैं फिर भी अकेली लड़ती हूँ जिसके बाद शिफ्ठाकरे ने कहा कि सिधार शुकला का टायलोग कौपी मत करो पर दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दे कि सिधार शुकला अपने बिग बॉस के सफर में कई बार ये कहते हुए नजर आये थे कि भई सारा घर मेरे अगेंस्ट रहता है और मैं अकेला रहकर भी सब का सामना करता हूँ जो बात फिलाल बिग बॉस सीजन 16 में प्रियंका चार चौधरी ने बोली और यहां पर शिफ्ठाकरे ने उन पर इलजाम लगाया कि वो सिधार शुकला का डायलोग कौपी कर रही है तो बस उसके बाद ही सोशल मीडिया पर जंक चिड़ गई लोगों ने शिफ्ठाकरे के इस कॉमेंट पर तरह तरह से रियक्ट करना स्टार्ट कर दिया कुछ लोगों का कहना है कि शिफ्ठाकरे को अपनी लडाई में ऐसे किसी का नाम नहीं लाना चाहिए तो चलिए हम आपको बताते हैं कि आखिर यूजर्स ने इस ट्राक को किस तरह से देखा है और किस तरह से इस पर रियक्ट किया है एक यूजर ने ट्वीट करते हुए लिखा शिफ्ठाकरे को प्रियांका इस प्लेइंग दस सिधार शुकला कार और शी इस कोपी इस के साथ एक और यूजर ने ट्वीट किया और लिखा इस के साथ एक और यूजर ने कॉमेंट करते हुए लिखा इस के साथ एक और यूजर ने प्रियांका की तारिफ में लिखा कितनी भी बड़ी बात हो गेम में किसका नाम लेना है किसका नहीं पता होना चाहिए लोगों के emotions जुडे है इसके साथ ही एक और यूजर ने ट्वीट करते हुए लिखा तीसरा प्रियांका इस प्लेइंग लड़की वाला कार्ड एंड चौथा प्रियांका चाहार चौधरी स कॉपिंग सिधार्थ शुकला मेकर्स मस्ट बैश हिम बैडली बाई वीकेंड का वाल विल दोस्तों फिलाल इन सारे ट्वीट से एक बात तो साफ है कि सिधार्थ शुकला से लोगों के कितने emotions जुडे हैं हर कोई सिधार्थ शुकला के नाम को यहां defend कर रहा है सभी का कहना है कि शिव को इस तरह की लडाई में सिधार्थ शुकला का नाम नहीं लेना चाहिए तो वहीं कुछ लोग ये भी कह रही हैं कि सिधार्ट शुकला से कंपैर करना प्रियांका के लिए तो बड़पन की बात है क्योंकि भई वो बिग बॉस सिजन 13 के विनर थे और अभी प्रियांका इस सिजन की विनर होगी फिलाल आपको क्या लगता है कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताईगा हमें जरूर अपनी राय दीजिएगा कि क्या शिव ने जो भी इस पूरी लड़ाई में कहा सिधार्ट शुकला का नाम घसीटा वो कितना सही था इसी के साथ आपकी क्या राय है कि प्रियांका और सिदार्ट का कंपारिजन कितना ठीक है ये भी जरूर बताईगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही टीवी और बॉलिवुड से जोड़ी तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहेगा फिल्मी बीट और अगर आपी वीडियो फेस्बुक पेश पर देख रहे हैं तो वहाँ भी हमें जरूर फॉलो कीजिगा